अगर आपकी कोई कीमती तस्वीर इतनी धुंदली है कि ठीक से समझ में भी ना आ सके तो परिशान होने की ज़रूरत नहीं। गूगल ने निहायद धुंदली तसावीर को बेकुल वाज़े करने की टेकनॉलोजी मुतारफ करा दी। अब तक हमने साधी तसावीर को मस्मी जहानत, AI की मदद से मतहर्रिक करके देखा है। अगले मरहले में गूगल ने इंतहाई भद्दी और कम वजाहती, लो रिजोलूशन, तसावीर को वाज़े और बलंद मेयार देने का कामियाब तजर्बा किया है। यहाँ तक के बास तसावीर में आँखें और दीगर नकूश गायब हैं, लेकिन गूगल अल्गोरितम ने इसे बड़ी खूपसूर्ती से मकमल कर दिखाया है। गूगल में अपने बलाग में इस टेकनॉलोजी की तफसीलाद और बास तस्वीरी मिसाले दी हैं। गूगल में AI का एक अलग से शोबा है जो कई मैदानों में मतहर्रिक है। इस नई टेकनॉलोजी को High Fodility Image Generation Using Diffusion Model का नाम दिया गया है। इसकी बदालत एहल खाना की पुरानी और दानेदार तसावीर को बिलकुल नया किया जा सकता है। इसी टेकनॉलोजी को CCTV की वीडियोज और तसावीर वाज़े करने के लिए भी इस्तिमाल किया जा सकता है। दूसरी जाने टिब्वी अक्स निगारी के मैयार को बढ़ा कर मर्स की शनाख और मरीजों की जान बचाने में बहुत मदद मिल सकेगी। डिफ्यूजन माडल से सिर्फ चंद सेकंडों में तस्वीर वाज़े, साफ और बलंद वजाहती हो जाती है। गूगल के मताबिक ये टेकनालोजी मस्नुमी जहानत इस्तिमाल करते हुए तसावीर से नवाज, यानी दाने, कम करती है और इस दोरान AI बताती है कि तस्वीर के अज़ख इस तरह मरत्ब होंगे और इस तरह एक वाज़े तस्वीर सामने आती है। इसे गूगल ने सपर रेजोल्यूशन वरास्तार पे ड्रिफाइन मिनिट का नाम दिया है, जिसका मखफफ SR3 है। इसकी बदूलत तब्दील शदा तसावीर देखकर हैरत होती है क्यूंकि असल के मकाबले में तब्दील शदा तसावीर बहुत वाज़े बनती है, गोया किसी धंदली शवीच से असल और फित्री तस्वीर वाज़े होती है। बसा आवकात मुश्किल से पहचाने जाने वाले चेहरे बिल्कुल वाज़ होकर सामने आ जाते हैं